So hello guys, welcome to my new vlog. मेरे एक नए व्लॉग में आपका हार्दिक स्वागत है।
અરે હા હા, પણ નથી હાલ નથી સોગંદી.
पिछले व्लॉग में सारंगपुर और अभी हम जा रहे हैं भगुड़ा और अभी हम आगे आ चुके हैं, मैं और मेरे साथी जीतू भाई।
ના ના, સોગંદી હાલ નથી મારા જોડે એમ. એ બીજો તો ઉભા રહે, ફોન કરાવડાવું તમે.
अब बहुत सारी मस्ती करेंगे
એ આ ટચ કરાવું.
और मज़ा आएगा। अब रियली मज़ा अब आएगा, तो व्लॉग पे बने रहिए और देखते रहिए,
ચલો આપણે કાકો 1000 હોય તો 1000 થાય ને 500 હોય તો 500 કરી તો આજે કે હાલ સેજ નહીં અમારે કરતો.
ठीक है। तो देखो इस साइड इस टाइप की खेती होती है।
એટલે એરંડાની ખેતી ઘેઉ
ये है गेहूं, गेहूं
તમે ગુજરાતી એક મારા
इसके साइड में है एरंडे, हिंदी में तो क्या बोला जाता है मालूम नहीं है।
એરંડા દિવેલા
यहाँ पे गेहूं, एरंडे, हरियाली, कपास। गाइस इसको एरंडा बोला जाता है, हमारे लैंग्वेज में एरंडा बोला जाता है, आपका तो पता नहीं। આપણે हिंदी में तो खबर नहीं આપણને एंडा।
એરંડા હારા
गाइस और ये है कपास, हिंदी में तो पता नहीं, लेकिन इसका जो
કપાસ કપો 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 કે
ना
रू होता है, रू गद्दे में डालते हुए,
गद्दी में डालते और
ये इसकी खेती होती है।
भगवान को
अभी और अलग अलग प्रकार की यहाँ पे खेती होती है, सब दिखाऊंगा मैं, शांति से देखते रहिए, सब दिखाऊंगा। देखो गाइस कपास, कपास और खेतर देखो आप, फार्म हाउस देखो, लंबा लंबा है। गाइस हम जा रहे थे भगोड़ा धंधुका हाईवे से और यहाँ पे अलग अलग प्रकार की खेती देखने को मिली। यहाँ पे कपास है बहुत सारा, इस तरफ वरियाली आती है ना, ये है वरियाली, वरियाली की भी खेती हो रही है। इसके जस्ट बाजू में है ये गेहूँ, या और उधर जो दिख रहा है वो एरंडे। मतलब टोटल अलग अलग प्रकार के सब खेती कर रहे हैं। मोस्टली हमने देखा कि यहाँ पे वरियाली, गेहूँ, एरंडे, कपास, बीच में आए थे चने। तो जो जो आएगा हम सब आपको दिखाएंगे, बने रहिए ब्लॉग पे। और हमारे जीतू भाई अभी कुछ बोलेंगे, बताएंगे कि इस हाईवे पे क्या क्या है।
जी। अभी हमने देखे थे, बीच में आया था गेहूं की खेती वहाँ पे की हुई थी।
हाँ,
और अभी यहाँ पर हरियाली है और एरंडे भी थे,
ये वरियाली है,
यहाँ पे कपास है।
एरंडे उसके पास में है, वो उधर दिख रहे हैं।
हाँ, और कपास भी यहाँ पर है।
कपास इस साइड है
और
और इधर गेहूं है पीछे। और हमारे राहुल भाई भी कुछ बोलेंगे,
બ્લોક ની માં ચોદી બોલાવરા.
બોલેંગે, બોલવું જ પડશે, વ્લોગ ચાલુ જ છે।
ये सभी हमारा भैया है ना ब्लॉग।
हाँ, बोर, यहाँ पे बोर है।
હા, નો આવે એટલે જ તો
और बाजू में શું है?
ये બોર જ છે, લાલ બોર મોડા.
इसके बाजू में सूखे हुए बोर।
ચાલશે.
શું ચાલશે?
હા હા ચાલશે. હવે એના બે ત્રણ તો ચાકુ આમ કાઢ્યા પડે એના
ના ના કો
ચીરા કાઢ લે.
લા લે,
લાઓ મના લો,
આ તો ખોલવાનું છે તો બોડું
એ તો ખુલી જાય. ઓય લાવો ગોઠ મૂકો, લે લો મના લો.
ખાવાનું થોડું એ.
તો કોઈ હંગરવા થોડી લાયા નહીં. તમે તો વાત કરી લે.
પણ એટલે હાવ ને ને હાડો લીધા લીધા
અલ્લાહ હવે ચિરાગ બાબરી ભાઈ ઉભી રાખીને લઈ લે ને.
બતાવજો કેવા है।
બોર લે.
પબ્લિક ને બતાવો।
તું આખું ઝાડ બતાવી ને હજુ બોર બતાવ. ઊભી વાટે બોર એમ ક્યાં છે તારે ખબર આવું?
અહીંયા બોર ક્યાં થતા હશે? લઈને આયા, लेके आए, लेके आए।
હા હા
લાવો લે.
લો.
तो दोस्तों भगुड़ा जा रहे थे और बीच में भावनगर आता है। भावनगर के ऐसे खोड़ियार माँ का मंदिर आता है जो कि प्राचीन है, बहुत सालों पुराना है और लोग भी जानते हैं। राजपरा खोडियार माता का मंदिर। तो पहले ऐसी मार्केट आती है, देख लीजिए यहाँ पे सारी चीज़ें मिल जाती है।
મરાઈ નાખ્યા
ब्लॉग में जुड़े रहने के लिए आप सभी का तहे दिल से।
तो आप सभी का खूब खूब धन्यवाद। और अभी तहे दिल से हम धन्यवाद करते हैं। और अभी हम जा रहे हैं भगुड़ा मुगल धाम और बीच में राजपरा गांव है, वहाँ खोडल माँ का धाम है और वहाँ पर हम दर्शन के लिए आए हैं।
बीच में भावनगर आता है।
आना दर्शन के
आप सब आओ तो भावनगर से पहले जस्ट 10 किलोमीटर 12 किलोमीटर पहले आता है।
12 किलोमीटर।
तो दोस्तों अभी मंदिर पे आ चुके हैं, अंदर जाएंगे एंट्री के लिए, दिखाते हैं आपको किस टाइप का मंदिर है। वहाँ पे मंदिर है, बाकी आपको पीछे का नज़ारा दिखाता वो भी बने रहिए ब्लॉग पे। मंदिर के जस्ट पास में ही यहाँ पे है श्री खोडियार तातणी
ખબર નહીં તો કે ઓય તું પડું હોય તો ભાવે
योद्रो। ओहो हो, वो पेड़ अच्छा है, बनाया हुआ है लेकिन अच्छा है। और यहाँ पे है कुछ इस टाइप का तालाब, फुहारा एडजस्ट किया हुआ है। यहाँ से झील कुछ इस टाइप की दिखती है।
I think यहाँ पे पुराना मंदिर होना चाहिए। ये सब स्कूल के बच्चे हैं जो अभी टूर पे आए हैं। यहाँ से है चढ़ने का रास्ता। स्कूल के बच्चे देखो कैसे आ रहे हैं। ऊपर मंदिर है पुराना, सदियों पुराना मंदिर ऊपर है। और अभी अभी हम जाएंगे आगे, भावनगर आएगा, भावनगर पे भी हाँ
जा रहे हैं आगे, तो व्लॉग पे बने रहना। अभी हम जाएंगे भगुड़ा मोगल धाम।
पगुड़ा के बीच में जो भी आएंगे, अलंग बलंग वगैरह आएगा ना?
नहीं अब कुछ नहीं आएगा भगुड़ा के बीच में, वो बाद में आएंगे, अलग नहीं जाएंगे अभी।
क्यों?
अभी टाइम ज़्यादा नहीं है, अलग देर हो जाएगी भैया।
मुझे तो अलंग देखना है। ऐसा है, वो बड़ी बड़ी स्टीमर भी देखनी है।
हाँ हाँ हाँ, पर वो टाइम बहुत हो जाएगा वहाँ पर, क्योंकि रास्ता लॉन्ग है।
चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मिलते हैं, बने रहिए। जाते यहाँ पे एक अच्छी सी मूर्ति दिख गई, आप देख लीजिए कितनी प्यारी है मूर्ति। सो हेलो गाइस, अभी हम आए हुए हैं भावनगर में और खाने का होटल सर्च कर रहे थे, तभी हमें दिखाई दिया कि दादा की वाड़ी में अमेजिंग प्राइस के साथ खाना खिलाया जाता है। अभी हम आए हैं दादा की वाड़ी में और यहाँ पे 150 रुपये में फुल डिश है, एकदम फुल। अभी मैं दिखाता हूँ कौन सी कौन सी सब्जी है वो सब। ये सभी मेनू में जो दिख रहा है प्राइस, ये सब की सब है ओनली फॉर 150 रुपये में सब कुछ मिलेगा यहाँ पे। पूरी डिश फुल डिश है। मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पे क्या क्या मिलता है।
Veg garlic, flower chilli, dosa, ये सब डिश में इंक्लूडेड है। और यहाँ पे है कचुम्बर, गुड़, चटनी, पनीर अंगारा, ओड़ो, ये कुछ अलग है। आलू मटर, पालक, मग दाल, वेज तूफानी। उसके बाद है रोटला, रोटी, रोटला है, इसमें है पापड़, पाइनएप्पल का हलवा, खिचड़ी, कढ़ी, और यह है पुलाव खिचड़ी, वो दादा की वाड़ी।
छाछ भी मिल जाएगी यहाँ पे। और हमारे साथ जो फ्रेंड थे इन्होंने अभी डिश ले ली है, आप देख सकते हो। डिश के अंदर है रोटी, पापड़, कचुम्बर, सब कुछ, छाछ भी है। बाकी वो आइटम ली कि नहीं ली?
બતાવી દે મંચુરિયન ને સૂપ નહીં
ये है फ्लावर चिल्ली डोसा।
डोसा है ना।
ક્યાંથી આવી ચટણી?
हमें
ના ના કોઈ નહીં, ખાવા વાળી રાખો ને। एक नंबर।
बोलो
गुड।
अभी तो ये एक सब्जी की थाली लाई है, पूरी सब्जी तो बाकी है।
अभी हमें खाना बाकी है, अभी ये टेस्टिंग हो रहा है, थोड़ी देर के बाद ज़्यादा खाना आएगा।
राहुल भाई तुम क्यों खाते नहीं हो यार?
खा खा के बैठे हैं, पहले क्या खाएंगे अब।
देसी माल खराब आ गया है।
तुम बराबर।
तो दोस्तों अभी खाना खा के हम निकले हैं मोगल धाम की ओर, और पीछे हमारे सभी सारी फ्रेंड बैठे।
और हमने खाना खा लिया है सब दोस्तों के साथ में, और यहाँ पर खाने का बहुत ही मजा आ गया है। मेरे सब दोस्त साथ में है और खाने के अंदर पंजाबी, काठियावाड़ी, गुजराती सब खाने का था और हमने बहुत ही इंजॉय लिया है और चाइनीज भी साथ में था।
मौज मौज आज सब था, साउथ इंडियन, Chinese, Manchurian,
तो आप भी कभी भी आओ तो यहाँ पर खाना खाना मत भूलना।
दादा की वाड़ी, दादा की वाड़ी।
दादानी बाड़ी।
चलो अभी चलते हैं, जाने दो। तो दोस्तों अभी बज रहे हैं रात के 12 और अभी हम जा रहे हैं बगदाना। वहाँ जाके नाइट होल्ड करेंगे, सुबह फिर नहा धो के Bagdana Darsan करके निकलेंगे भगुड़ा की ओर। तो अभी जा रहे हैं हम बगदाना के लिए, वहाँ नाइट होल्ड करेंगे, वहाँ रुकने की सुविधाएं है। उसके बाद जाएंगे, सुबह उठेंगे 9-10 बजे, फिर रेडी होके जाएंगे भगुड़ा। तो मिलते हैं बगदाना जाके। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। अभी हम आए हैं बगदाना पे, आते आते 1 बज गए हैं। तो अभी हम सीधा डायरेक्ट सोने के लिए जाएंगे। चलो मिलते हैं फिर सुबह, गुड नाइट।
तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। अभी हम उठ चुके हैं यहाँ से। मैं गाड़ी लेने गया था जो पार्किंग में खड़ी थी वहाँ पे, तो सबको नहाना था इसलिए बैग अंदर पड़ी थी, तो सबकी गाड़ी यहाँ पे लाई। अब सब ब्रश करने गए हैं, वो सब ब्रश वगैरह करेंगे, उसके बाद नहाएंगे। मैं भी जाता हूँ, नहा लेता हूँ, उसके बाद मिलते हैं।
तो दोस्तों गुड मॉर्निंग। अभी हम सब नहा चुके हैं, गाड़ी में सामान भी शिफ्ट कर दिया। अब जाएंगे सबके सब बगदाना मंदिर पे। अभी आ चुके हैं हम बापा सीताराम गेट के जस्ट सामने।
રામ રામ ને સીતારામ બાપા ને।
हाँ, गुजराती में बोलेंगे ये सब। बापा सीताराम बगदाना, यहाँ पे है मंदिर। अभी हम जाएंगे, गाड़ी पार्किंग में रखने के लिए गए। पार्किंग भी देख लो, फ्री में है, फ्री पार्किंग। यहाँ पे कोई चार्जेस नहीं है, सब कुछ फ्री। चलो फिर दोस्त आते हैं तो मिलते हैं, अंदर जाते हैं फिर। चलो मळीએ। मंदिर के अंदर एंटर हो चुके हैं अभी हम। मंदिर देख लीजिए, इधर है भोजनालय। दोस्तों ये मंदिर है, मंदिर के जस्ट पास में ही एक काल भैरव दादा करके मूर्ति है। ये मंदिर है नया और ये है पुराना मंदिर। मतलब पब्लिक दर्शन के लिए फर्स्ट यहाँ पे ही जाती है, उसके बाद ऊपर जाती है। और इधर है भोजनालय, यहाँ से गेट से अंदर होके इधर जाया जाता है। अभी हम जाएंगे उसके अंदर, आपको दिखाएंगे। यहाँ पे फर्स्ट बार आया हूँ मैं तो, अभी जाते हैं अंदर, चलो दिखाते हैं आपको। चलो अंदर से दिखाते हैं आपको मंदिर कैसा है कैसा नहीं। बाकी यहाँ पे सारा पूरा नज़ारा दिखाओ तरफ पूरा। चलो अभी अंदर जाते हैं दोस्तों। अभी हम जाते हैं मंदिर के अंदर और आपको भी दिखाते हैं मंदिर का नज़ारा। मंदिर के अंदर अलाउड नहीं है कैमरा, तो यहाँ से ही दिखा देंगे आपको किस टाइप का मंदिर है। कुछ इस टाइप का मंदिर है, आप देख लीजिए।
मंदिर का नज़ारा इस टाइप का है। तो मंदिर के पास आ गए हैं और आप भी दर्शन कर लीजिए। यहाँ पे कैमरा का अलाउड नहीं है, लेकिन मैनेज करके कर लिया। इस टाइप का है बगदाना का मंदिर। तो दोस्तों ये जो मूर्ति दिख रही है ये चांदी की है और वो भी कितनी है, 500
નથી એટલી એક્ઝેક્ટ ખબર નહીં।
एग्जैक्ट पता नहीं है, लेकिन 500 किलो से ज़्यादा ही है, एग्जैक्ट मालूम नहीं है। देख लीजिए इस टाइप की मूर्ति है। मंदिर से बाहर का नज़ारा। अभी हम यहाँ से जाएंगे अब बाहर जो दूसरा मंदिर है वहाँ पे दर्शन के लिए जाएंगे।
गाइस इसका नज़ारा कैसा है आप कमेंट करके बताना।
और आपको भी मंदिर कैसा लगा वो सब कमेंट में बताना। तो मंदिर के जस्ट पास में ही है, यहाँ पे सीढ़ियाँ, यहाँ से जाया जाता है। और यहाँ से कुछ साइड में इस टाइप का नज़ारा है। यहाँ पे एकदम शांति वाली जगह है, लोग यहाँ पे बैठ के एंजॉय कर रहे हैं। देखो धूप में बैठे हैं, कड़ी धूप में। और यहाँ से मॉर्निंग की व्यू देखिए। अभी हम जाएंगे ऊपर, आपको भी दिखाते हैं कैसा है कैसा नहीं। बाकी आप मंदिर देखिए, यहाँ पे है राम जी मंदिर। बाहर का नज़ारा देखिए दोस्तों, हरियाली हरियाली। इस तरफ पार्किंग की भी सुविधाएं है, देख लीजिए। यहाँ पे बसेस खड़ी है। ऊपर से अभी तो मंदिर कामकाज चल रहा है। जो मंदिर मैंने नीचे से बताया वो ऊपर से देख लीजिए। राम लक्ष्मण सीता और हनुमान, तो आप दर्शन कर लीजिए। तो गाइस मंदिर से दर्शन करके नीचे आ गए हैं। अभी जाते हैं, ये प्राचीन मंदिर है, मतलब फर्स्ट वाला मंदिर ये था, उसके बाद ये बना। वैसे वहाँ पे मना करे तो यहाँ से देख लीजिए। फर्स्ट तो इस टाइप का है बाबा सीताराम का, ये मेन मंदिर है, देख लीजिए। यहाँ से है गादी मंदिर, यहाँ पे है मेन गादी मंदिर, आप देख लीजिए। दर्शन कर लिए, आप भी कर लीजिए। उनको पास से दिखाओ थोड़ा बाबा सीताराम। मित्रों यहाँ पे दर्शन कर लिए। अभी एक और यहाँ पे मंदिर है, तो देखते हैं किसका मंदिर है, आपको भी दिखाते हैं। अच्छा, यहाँ पे है समाधि मंदिर बाबा सीताराम की। यहाँ पे I think समाधि की होगी, तो यहाँ पे ही मंदिर बनाया हुआ है। ये है समाधि मंदिर, इसके बाजू में है गादी मंदिर और ऊपर बनाया है मेन मंदिर, जो कि वो चांदी का मूर्ति थी वो। अभी अंदर जाके आपको दिखाते हैं।
ये है समाधि मंदिर, समाधि मंदिर बाबा सीताराम समाधि मंदिर। मंदिर के जस्ट नीचे ही मस्त ये पेड़ है, एकदम हरा भरा, जहाँ पे बहुत अच्छी छाया है। ये मंदिर तो मैंने पहले दिखाया था। बाकी अभी ये सब लोग आ रहे हैं, अब पब्लिक आने लगी है। हम थोड़े जल्दी आ गए थे सुबह सुबह, इसलिए पब्लिक कम थी। अभी सारे लोग आ रहे हैं। तो हमारे जो बाकी के फ्रेंड्स थे वो दर्शन करके बाहर भी चले गए हैं। तो अब हम जाते हैं और यहाँ पे है कार्यालय। बाकी आपको चाय वगैरह पीनी हो तो यहाँ पे चाय आपको फ्री में मिल जाएगी। यहाँ पे लेडीज़ है, यहाँ पे जेंट्स है, सबको चाय दी जाती है फ्री में। मतलब यहाँ पे सब कुछ फ्री है। अच्छा दोस्तों, अभी मैं बाहर जा रहा था, लेकिन मैंने अपने फ्रेंड को फ़ोन किया तो उन्होंने बताया कि ये जो मंदिर है इसके जस्ट पीछे ही वो लोग बैठे हैं। और मैं अभी वापस आया हूँ तो वो बोल रहे थे यहाँ पे कुछ है तो तुम भी यहाँ आ जाओ, तो देखते हैं कि यहाँ पे क्या है। बाकी तो ये मंदिर है, इसके जस्ट पास में ये पहले पुराना मंदिर, ये नया मंदिर, वो उधर आपको दिखाया था उनका समाधि मंदिर। और यहाँ पे भी कुछ है। अच्छा, यहाँ पे है ध्यान मंदिर, ध्यान मंदिर बाबा सीताराम। ध्यान मंदिर ही होगा ना, क्योंकि यहाँ पे शांति तो देखो, एकदम शांति। मैंने ऊपर से भी बोला था कि यहाँ पे शांति कितनी अच्छी है, तब मुझे पता नहीं था, लेकिन यहाँ आए तो पता चला कि यहाँ पे ध्यान मंदिर है। मतलब एकदम साइलेंट, बिना नॉइज का एटमॉस्फेयर।
ध्यान से देखते हैं तो दर्शन होते हैं बापा सीताराम के।
यहाँ पे है ध्यान मंदिर, देख लीजिए बाबा सीताराम। और यहाँ पे साइलेंट, कोई नॉइज नहीं है। मंदिर इतना सा क्लीन और वो है कि आपको बैठे बैठे कब नींद आ जाएगी वो भी पता नहीं चलेगा। ऐसा है यहाँ पे नेचुरली एटमॉस्फेयर है, घने पेड़ों के बीच में एकदम कूल कूल।